बिहार टीवी नई सोच नई दिशा फाना ध्यच मुहम्मद अफसर हुसान ने बताया कि पुलिस की सूचना मिली की रविवार की रात सलालपूर में लूटी गई लगजरी वाहन के साथ कुछ लोग आय हुए हैं सूचना मिलते ही पुलिस ने घेरा बंदी कर वाहन के साथ दोनों को दबोच लिया हलाकि गिरफतार दूसरा यूवक अभी तक अपना नाम पता पुलिस को नहीं बताया है पुलिस उससे गहन पूचताच कर रही है वहीं डबलू यादव ने पुलिस के समझ सुईकार किया कि वे अब तक चार पांच ट्रैक्टर वा चार ट्रैक चोरी कर सभी को कटवा कर बेच दिया है पुलिस नोनों बदमाशों का अपराधी कितिहास खंगालने में लगी है थाना ध्यच ने बताया कि दोनों को कोट के आदेश के बाद रिमान लेकर पूचताच की जाएगी उन्होंने बताया कि पकड़े गए लोगों से कई अहम जानकारी मिलने की संभाव ना है हमसे जुड़े रहने के लिए और इसी परकार की ताजा खबरों को पाने के लिए हमारी यूट्यूब चैनल बिहार टेवी को सब्सक्राइब करें और तुरण नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूले